Dear students, welcome to our YouTube channel MATHS GURUJI. MATHS GURUJI YouTube channel पर आप सभी स्टूडेंट्स का स्वागत है। आज हम इस वीडियो में नेक्स्ट 15 वर्ड synonyms के आपको इस वीडियो में कवर करवाने वाले हैं। तो जिन स्टूडेंट्स ने अभी तक स्टार्टिंग के 15 वर्ड्स जो हमने सिनोनिम के कवर किए थे विद लॉजिक, तो वो वीडियो नहीं देखी है तो मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया हुआ है, तो वो उस वीडियो को ज़रूर देखे। तो आज हम इस लेक्चर को स्टार्ट करते हैं जिसमें पहला सिनोनिम जो आता है, मतलब हमारी सीरीज का 16 सिनोनिम, वो है consignee. Consignee का सिनोनिम क्या होगा? Options are delegate, representative, nominee and option D messenger. तो सबसे पहले आपको ये बता दें कि consignee होता है जो सामान को प्राप्त करने वाला। जैसे, अ, कभी भी दो पर्सन्स के बीच में ट्रेड, कोई भी व्यापार होता है, तो जो आदमी, जो व्यक्ति सामान प्राप्त करता है उसे consignee बोलते हैं। तो इन चारों ऑप्शन में से consignee का जो राइट सिनोनिम होगा वो होगा हमारे पास नॉमिनी। तो ऑप्शन नंबर 16 का राइट ऑप्शन सी आंसर होगा नॉमिनी। नेक्स्ट सिनोनिम पर हम चलते हैं। नेक्स्ट सिनोनिम है tramp, T R A M P, and four options are given. तो first wanderer, second option cheat, third traveller and option D pilgrim. तो इन चारों ऑप्शन में से ट्रैम्प का जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा? देखिए आप इस वर्ड को किस तरह से याद रख सकते हैं, आप ये देख सकते हैं यहाँ पर लास्ट में गिवन है रैंप, आर ए एम पी। तो रैंप देखिए जो मॉडलिंग करते हैं वो रैंप पर वॉक करते हैं। तो जो भी व्यक्ति, आप इस सेंटेंस से याद रख सकते हैं इस वर्ड का मीनिंग, जो भी व्यक्ति रैंप पर चलते हैं, तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ जो भी व्यक्ति, जो भी व्यक्ति रैंप पर चलते हैं, जो भी व्यक्ति रैंप पर चलते हैं वो इधर उधर भटकते हैं, वो इधर उधर भटकते रहते हैं, इधर उधर भटकते रहते हैं। तो आपको बता दें ट्रैम्प का जो मीनिंग होता है वो होता है इधर उधर भटकना, इधर उधर भटकना, भटकना। तो इन चारों ऑप्शन में से जो ट्रैम्प का मीनिंग होगा वो होगा वेंडरर। इसका मतलब भी यही होता है कि इधर उधर भटकना। तो 17 का जो हमारा आंसर हो जाएगा, सिनोनिम हो जाएगा ट्रैम्प का, वो हो जाएगा ऑप्शन ए वेंडरर। तो नेक्स्ट सिनोनिम है हमारे पास irreverence.
Irreverence and four options are given, disrespect, cruelty, unkindness, invalidity. तो irreverence का मतलब अगर हमने पता करना है तो आपको एक बात पता होना चाहिए, I R आप हटा दीजिए, जो अभी मैंने यहाँ पर अंडरलाइन किया है वो वर्ड है रेवरेंस। रेवरेंस तो रेवरेंस का मतलब होता है रिस्पेक्ट, और अगर I R पहले लग गया तो मतलब रिस्पेक्ट ना करना। तो इस पूरे मतलब पूरे वर्ड का मतलब हो जाएगा डिसरिस्पेक्ट। तो एक बार आप डिसरिस्पेक्ट मतलब option A will be our right answer. तो एक बार आपको फिर से बता दें, रेवरेंस, रेवरेंस का मतलब होता है रिस्पेक्ट, और अगर I R यहाँ पर पहले लगा दिए irreverence तो इसका मतलब हो जाएगा डिसरिस्पेक्ट। तो नेक्स्ट सिनोनिम पर हम बढ़ते हैं। जी हाँ, नेक्स्ट सिनोनिम जो आपने कवर करना है वो है amicable, and four options are given, poisonous, friendly, satisfying and heartening. तो इन चारों ऑप्शन में से amicable का आंसर क्या होगा, amicable का सिनोनिम क्या होगा? देखिए आप इस वर्ड को किस तरह से याद रख सकते हैं, क्या कोड बनाकर याद रख सकते हैं। देखिए सबसे पहले है यहाँ पर ए, फिर है माइक, फिर एबल, एबल मतलब टेबल। तो इस वर्ड को हमने याद रखा a mic on table, a mic on table. इस तरीके से हमने एक कोड बनाया amicable मतलब a mic on table, table पर माइक पड़ा है, और अगर माइक टेबल पर है तो उसमें से कोई भी आवाज़ नहीं आ रही, जो माइक है वो टेबल पर आराम से पड़ा है, तो इसका मतलब वो क्या हुआ, वो जो माइक है बिल्कुल भी शोर नहीं कर रहा, बिल्कुल भी शोर नहीं कर रहा, तो वो माइक क्या हुआ, वो फ्रेंडली हुआ। फ्रेंडली मीन्स मित्रतापूर्ण, इस तरह से हम कह सकते हैं। तो amicable का मतलब इन चारों ऑप्शन में से होगा ऑप्शन बी आंसर होगा हमारे पास इसका फ्रेंडली। देखिए हमने इस वर्ड को इस तरह से याद रखा, ए माइक ऑन टेबल, और अगर टेबल के ऊपर माइक है उसका कोई भी यूज नहीं कर रहा, टेबल पर माइक वैसे ही पड़ा हुआ है, कोई यूज नहीं कर रहा, तो वो हमारे इस एटमॉस्फेयर को फ्रेंडली बना रहा है, बिल्कुल शोर शराबा नहीं कर रहा, तो फ्रेंडली। तो इस तरह से हम ये वर्ड याद रख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 20, synonym हमने बताना है prudent, P R U D E N T, prudent. Prudent का सिनोनिम क्या होगा? And options are skilled, experienced, questions and last option criminal. तो आपको बता दें इस वर्ड को अगर हमने याद रखना है prudent को, तो इसमें जो साउंड आ रही है, साउंड आ रही है एज ए प्रेसिडेंट। prudent बिल्कुल साउंड हमें ऐसा लग रहा है कि किस तरह से साउंड आ रहा है, साउंड आ रहा है एज ए प्रेसिडेंट, प्रेसिडेंट। तो प्रेसिडेंट जो होता है वो काफ़ी चतुर होता है। प्रेसिडेंट जो होता है वो काफ़ी चतुर होता है। तो इस वर्ड का मतलब हमारे पास बन जाएगा चतुर। तो prudent का मतलब हुआ चतुर। और इन चारों ऑप्शन में से ऑप्शन सी क्वेश्चंस, इसका मतलब होता है चतुर। तो prudent का जो सिनोनिम, राइट सिनोनिम होगा वो होगा क्वेश्चंस। तो नेक्स्ट सिनोनिम पर हम बढ़ते हैं। जी हाँ, नेक्स्ट सिनोनिम हमारे पास आया है वो है panacea. Panacea and four options are given, flatter, praise, inactivity and option D cure all. बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है, काफ़ी बार रिपीट हुआ है ये वर्ड। तो panacea का हिंदी में मतलब होता है रामबाण दवाई, मतलब ऐसी दवाई जैसे जो हर इलाज में काम कर जाए, तो रामबाण दवाई। तो इन चारों ऑप्शन में से जो ऑप्शन डी होगा वो हमारा राइट आंसर होगा। तो ऑप्शन डी क्योर ऑल। तो panacea का मतलब हुआ क्योर ऑल। तो नेक्स्ट वर्ड benevolence, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट वर्ड है benevolence. इसका मतलब होता है दयालु। तो इन चारों ऑप्शन में से दयालु जो है वो हमारे पास जो वर्ड बन रहा है वो बन रहा है ऑप्शन सी का। तो ऑप्शन सी काइंडनेस। तो benevolence का मतलब होता है दयालु। तो दयालु इन चारों ऑप्शन में से जो सुटेबल है वो है काइंडनेस के लिए। तो नेक्स्ट जो वर्ड है vindicate, and options are given open, ventilate, justify, recommend. तो इन चारों ऑप्शन में से vindicate का, vindicate का आंसर क्या होगा? तो अगर हम vindicate का मतलब समझना चाहते हैं तो हम कुछ वर्डिंग से आपको समझा रहे हैं, कुछ कोड से आपको समझा रहे हैं। देखिए vindicate कुछ इस तरह से साउंड आ रही है, विन दी केस। जी हाँ, vindicate में जो साउंड आ रही है वो आ रही है विन दी केस। vindicate मतलब विन दी केस। और अगर कोई भी लायर है, कोई भी वकील है, वो अगर केस को जीतता है तो उसको कुछ ना कुछ साबित करना पड़ता है। अगर कुछ प्रूफ एविडेंस देने पड़ते हैं, प्रूफ देने पड़ते हैं, तभी कुछ वो केस जीत पाता है। तो इसका मतलब vindicate sound I win the case, और विन दी केस का मतलब केस वो तभी जीतेगा जब वो कुछ ना कुछ साबित करेगा, जब वो अपने जो भी क्लाइंट है उसको बिल्कुल निर्दोष साबित करेगा। तो vindicate मतलब विन दी केस, केस तभी जीता जब उसने साबित किया। तो vindicate का जो राइट मीनिंग होगा, मतलब जो हिंदी में अगर बात करें वो होता है साबित करना। तो इन चारों ऑप्शन में से जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा vindicate का जस्टिफाई। तो नेक्स्ट वर्ड पर हम चलते हैं। नेक्स्ट वर्ड है, नेक्स्ट वर्ड सिनोनिम है occult, O double C U L T, and four option religious, unnatural, supernatural and last option strong. देखिए occult का जो मतलब होता है वो हो ऐसी सिचुएशन, uh, जिसके अंदर क्या ऐसे सिचुएशन हम कह सकते हैं which is difficult to understand, जो अंडरस्टैंड uh, करना काफ़ी डिफ़िकल्ट हो, उसी को हम occult और O W C U L T बोलते हैं, जिसका हिंदी में जो मतलब होता है वो होता है रहस्यमय। मतलब ऐसी सिचुएशन जिसको समझ पाना काफ़ी मुश्किल है, काफ़ी डिफ़िकल्ट है। तो occult का मतलब रहस्यमय। तो इन चारों ऑप्शन में से इसका जो सिनोनिम होगा रिलीजियस, अननेचुरल, सुपर नेचुरल या स्ट्रॉन्ग में से बिल्कुल सुटेबल जो ऑप्शन होगा वो होगा option C, supernatural. And next synonym वो है, तो अगर हमने menace, M E N A C E, इसका मतलब समझना है तो हम क्या करते हैं, इस पूरे वर्ड को दो पार्ट में डिवाइड कर रहे हैं, एम ई एन फिर ए सी ई। आप सभी को पता है ए सी ई का मतलब होता है इक्का। तो अगर कोई भी आदमी M E N A C E, तो कोई भी व्यक्ति अगर ताश खेल रहा है, कार्ड्स खेल रहा है और अगर उसके पास इक्का है, देखिए हम कोशिश कर रहे हैं रिलेट करने की ताकि इस वर्ड को हम अच्छे से समझ पाए, इस अच्छे, इस वर्ड को अच्छे से याद रख पाए। तो अगर किसी आदमी के पास कोई भी व्यक्ति है जो अगर कार्ड खेल रहा है, कार्ड खेल रहा है तो उसके पास इक्का है, जब तक उसके हाथ में इक्का है, आप सभी को पता है इक्के की जो पावर होती है वो सबसे ज़्यादा होती है। इक्का अगर उसके हाथ में है तो वो दुश्मन को क्या कर सकता है, वह दुश्मन के लिए खतरा है। उसके हाथ में इक्का मतलब दुश्मन के लिए खतरा, अगर इक्का है तो वो जीत सकता है। तो मैन के पास अगर इक्का है तो वो दूसरे ओपोनेंट, ओपोनेंट मतलब विरोधी के लिए खतरा है। तो इस menace का मतलब होगा खतरा। तो इन चारों ऑप्शन में से रिक्वेस्ट, प्रेयर, थ्रेट, कर्स, चारों ऑप्शन में से जो राइट ऑप्शन होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, थ्रेट। तो नेक्स्ट हम सिनोनिम पर चलते हैं। नेक्स्ट सिनोनिम जो हमारे पास आया वो है डेलिनेट। तो D E L I N E A T E. तो four options are given, expand, portray, option C explain and last option is argue. तो आपको बता दें जो इसका जो मतलब होता है डेलिनेट का वो होता है डिस्क्राइब इन डिटेल। कुछ भी आपने डिस्क्राइब करना है, डिस्क्राइब इन डिटेल। अगर कुछ भी हमने एक्सप्लेन करना है, अगर डिटेल में एक्सप्लेन करें वही होता है डेलिनेट। तो डिस्क्राइब इन डिटेल, तो हम ये कह सकते हैं इन चारों ऑप्शन में से जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी एक्सप्लेन, पूरा डिटेल में एक्सप्लेन करना। तो इसका ऑप्शन हुआ हमारे पास C, C will be our right answer.
नेक्स्ट ट्वेंटी सेवन, ये फिर से रिपीटेड वर्ड है, पहले भी हम कवर कर चुके हैं, abrogate. Abrogate क्या होता है आपको भी लास्ट वीडियो में बता, बताया था कि अब रोग एट, जितने भी रोग है वो ख़त्म होंगे। मतलब इसका मतलब ये था जितने भी पुराने कानून हैं वो उन सभी को ख़त्म करना, उन सभी को निष्प्रभाव करना, ये होता है abrogate का मतलब। तो इन चारों ऑप्शन में से elope, gate crash, abolish, destroy, इन चारों ऑप्शन में से जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा एबोलिश। एबोलिश का मतलब भी होता है ख़त्म करना। तो नेक्स्ट सिनोनिम वो है रावेज। तो अगर हम रावेज का मीनिंग की बात करें तो हम इस वर्ड को रिलेट कर सकते हैं R E V E N G E से, रिवेंज। देखिए इस वर्ड का मतलब होता है बदला लेना। तो हमने लगभग रिलेट किया, ये दोनों वर्ड एक तरह से है, रावेज या रिवेंज। रिवेंज का मतलब बदला लेना। अगर हम बदला लेना चाहते हैं दुश्मनों से तो हमें दुश्मनों की सेना को ख़त्म करना होगा। तो रावेज का मतलब होगा डिमोलिश, ख़त्म करना। तो option C will be our right answer. इसका जो राइट प्रोनाउंसिएशन वैसे होता है राविज, नॉट रावे, रावेज। इसका राइट प्रोनाउंसिएशन रैविज। तो इन चारों ऑप्शन में से जो बेस्ट ऑप्शन होगा, क्योंकि मैंने आपको बताया इसको हमने लिंक किया रिवेंज से। रिवेंज का मतलब बदला लेना। अगर हमने बदला लेना है दुश्मनों से तो दुश्मनों की सेना को ख़त्म करना पड़ेगा। तो ख़त्म करना मतलब अब डिमोलिश करना, उसको बिल्कुल डिस्ट्रॉय करना पड़ेगा। डिस्ट्रॉय से बेटर जो ऑप्शन होगा ख़त्म करना, डिमोलिश करना। तो नेक्स्ट हम वर्ड पर चलते हैं। नेक्स्ट जो वर्ड है, जी हाँ, नेक्स्ट सिनोनिम जो है वो है सुपरस्टिटियस। तो four option given, pious, traditional, irrational, scared. तो सुपरस्टिटियस का मतलब जो होता है वो होता है अंधविश्वास। तो इन चारों ऑप्शन में से जो अंधविश्वास हम कह सकते हैं, जो वर्ड होगा वो होगा, वो वर्ड यूज होगा इरेशनल। तो इरेशनल मतलब वही अंधविश्वास से रिलेटेड। तो नेक्स्ट सिनोनिम हमने बताना है mentor, and four options are given, guide, genius, garner and banish. देखिए मेंटर सीधी सी बात है, बोलते हैं गाइड को, तो ये भी हमें आ, कोई निमोनिक कोड बनाने की जरूरत नहीं है, आपको इजीली याद हो जाएगा। तो मेंटर का मतलब जो होगा वो होगा गाइड। तो इसका आंसर होगा सी, सॉरी इसका आंसर होगा गाइड मतलब ए। तो इस वीडियो में हमने आज फिर 15 synonyms कवर किए। देखिए स्टूडेंट्स, अगर आप 15 15 करते करते अगर 10-15 वीडियो भी आप देख लेते हैं तो आपके 200-300 वर्ड synonyms आपके कवर हो रहे हैं। तो इतने वर्ड्स कवर करना, ये इतना भी आपके लिए इस एग्ज़ाम के लिए बहुत बढ़िया है। तो मैं यही कहूँगा आप इन वीडियो को एक दो बार ज़रूर देखें ताकि आपको ये सारे वर्ड synonyms जो है, सारे synonyms अच्छे से क्लियर हो। तो आज इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी ज़रूर लाइक कीजिए, ज़रूर अपने फ्रेंड्स को शेयर कीजिए। तो और जिन स्टूडेंट्स ने अभी तक ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है उनसे रिक्वेस्ट है ज़रूर इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।